अरे कौन हो तुम लोग और अंदर केसी चले आए है चलो बार चलो चलो हाथ नीचे रख वर्मा तोड़के गले में डाल दूगा हां सारे अरे ओ मुन्ना कौन है ये चिजुन्दर जो मेरे घर में मेरे आदमी को मार रहा है ये तो रही मैं टैक्सी ड्राइवर टैक्सी ड्राइवर एक मामूली टैक्सी ड्राइवर का मेरे घर में क्या कान ए गनपत यह मेरा दोस्त राम आज ही इलावा से आया इलावात का नाम तो आपने सुनाई होगा ए मतलब की बात कर चल ओई ओई भाव ने खाना देख इसका सामान चुरी हुआ है दादर और वीटी के बीच में और दादर और वीटी के बीच का इलावा है तेरा सीधी तरह इसका सामान दे दे वरना तु जानता के मैं फित तेरी एग भाई रहीम हाथी के मुँ में गन्ना चला गया सो चला गया ऐसा कर ठंडा पाने पी और फुटास कर चल ए गनपत सामान तो मैं लेकर ही जाऊंगा मुन्ना अगर ना दू तो हाथी के मुँ से गन्ना कैसे निकाला जाता है वो मैं अच्छी तरह जानता हूं उठा कर बार भेंग दो साले को तो बाहर संभाल इस गयाने को मैं दे कहां है सामान ग्यांडे बता दे परना मैं कहां से निकालूँगा गन्ना तो अच्छी तरह जानता है बताता हूं अब यो राजू कहा लिए तुने इसका समान उताराता ना जल्दी जब वापस कर दे जल्दी तरह जाए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर से नाकर दो कर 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 दो ए जी, जरा इन से कहिए न वहाँ बैठ जाएं अच्छा, भाई साहब जी, जरा आप बैठ लोगे खाना खाले गुड़ी, तु यहाँ आजा बैटी तू सगो जी भाई साहब भाई साहब, खाना खालो जी, नहीं, थैंक यू अगर मैं खाना खाऊंगा न, तो आपका खाना कम पड़ जाएगा क्योंकि हम इलाबाद के लोग खाना बहुत खाते अच्छा, तो आप इलाबाद के रहने वाले आएंगे जी हाँ, जहाँ जहाँ गंगा जमना का संगम है जहाँ के पंडित नेरू है, जहाँ की इंदरा गांधी है और जहाँ की हमारी घरवादी है ये भी लबाद की है ले बेटी एक तो ददा, हमीदर बोइठेगा बेटी बेटी नवस्क ददा, आप बंबई जाता है जी हाँ बंबई हीरो बनने का लास्ते जाता हो हैंगा जी नहीं, मैं तो नोकरी की तलाश में जा रहाँ फिर? फिर क्या? फिर छोकरी? फिर? छोकरी के बाद शादी, शादी के बाद एक दो बच्चे क्योंकि हम इलाबाद के लोग दादा, आभी इलाबाद का है आभी कान काता होईगा ठड़ा भूँ पाउ कुछ मैं कहूं, कुछ तुम कहो रस्ता गटे बात आगे बढ़े ये छोटी सी अपनी मुलाकात गाडी के साथ आगे बढ़े कुछ मैं कहूं, कुछ तुम कहो रस्ता गटे बात आगे बढ़े रस्ता गटे बात आगे बढ़े ओ बाजे वाले रे बाजा बाजा ओ बाजे वाले रे बाजा बाजा फिल में कोई रुन राजा बाजा ओ बाजे वाले बाजा बाजा फिल में कोई रुन राजा बाजा दुलहन भी है दूला भी है थोड़ी सी बारात आगे बड़े कुछ मैं कहूं कुछ तुम कहों रस्ता कटे बात आगे बड़े जीवन सफर मुसाफिर सभी माना के हम सब है अजनबी जीवन सफर मुसाफिर सभी जब भी मिले हम सब कही ये प्यार का हाथ आगे बड़े कुछ मैं कहूं कुछ तुम कहों रस्ता कटे माध आगे बड़े ये छोटी सी अपनी मुलाकात गाड़ी के साथ आगे बढ़े गाड़ी के साथ शाथ आगे बढ़े रस्ता करदे बात आगे बढ़े आरे बबा, आपका हिलाबात का जान बहुत सुन्दर है आपके मेरा सावान दोने ले जाने अरे नहीं भाई ये हमारा अपना है और ये हमारा अपना है देख लीजिए तो फिर मेरा सामान का है अरे भाई ये बंबई है बंबई जरा हुश्यार रहो और अपने पूरे बदन को आँख बना कर जीना सिखो यहां तो लोग आँखों से काजल भी निकाल लेते हैं और आँख वालों को पता भी नहीं चलता लगता है आपका सामान दादर पर किसी ने उताल लिया है ये बंबई का पहला सबत याद रखना याद तो रखोंगा लेकिन सामान तो गया न चाचा और फिर बंबई में न किसी से जान न पहचान भगवान सब भी करेगा बेटा अच्छा हम लोग चालते चलो बेटी कुली, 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 कुली साफ। मैरे पैसे और ठीकिले उसी में थे। तब तो आपको बहुत पड़ा लग खाया है? जबता है बँदा में तो प्हली बार आया है? हां भई आया तो यहां पहलीबार रही हूँ अरे याः, एक बार रोता हो टिक्ट के बगाईर, यहां से बाहर जाने का को रास्ता है? एा रास्ता है, वो देखो, ऑ रेलिंग है रेलिंग उसके उपर से चलाकमार को तुम बाहर निकल जाओ हां अच्छा उधर स्पेशल चेकिंग हो रही है कही पकड़ लिये ना तो सीधे अंदर जल जाओगे है समझे हां या साथ है किदर दाता है लगता है तो विजाओड शिकरत पक रहा है करनैर एसे केस अब ने कुछ नही हो गषाओस्ा तो फिर करनैरी ऐसे कैस इस आपनी टैक्सी में घूसाए चोह कि तरह मैं चोहर नहीं हूँ भाय साब चोहर नहीं तो साथ है तो फिर ये पोलिस वाला है ये पीजिक है आ क्या चुरा है मने कुछ नहीं चुराै आए वहला मेरा ही सब चोरी हो गईबvis वहलेरे पिश हे चोरी हो गया ट्रेन में मेरा बठ़तर के बाहर आये अ達रन प्रेड को पुलिस तेरा कुछनी बेगार सकता हाथ नंतर कर तो तुम इलाहबास आये हो हाँ लेकिन इलाबाद का नाम सुनकर तुम इत्ते चौंक्यू का है बई मैं भी इलाहबाद का रहने वाला हूं इलाहबाद के आदम कुछ तेरा तकलीफ हो जाए तु कैसे बरदाश्ट कर सकता ह समगल का है, समान दोहारा मिल जाएगा, मुझे बस थोड़ा से काम है कल एक पैसंजर को उठाया था साहार एरपोर्ट से वो अपना सामान भूल गाड़ी में चोड़ दूँ उसके बाद तुम्हें तमारा सामान भी दिरवाद हुगा मैं अभी आता हूँ बहुत देर करती, सहाब कितनी बात तुमारे बारे में पूछ चुके है कहा है सहाब? अंदर हॉल में और बारे में पुके है गाम, तु यही ठैर मैं भी आता हूँ कॉमसी जगह है यही यह साधू नगर है, चोर रहते हैं साले तुम्हारा जो सावान चुरियो ना, यहीं से मिलेगा मैं भी चलू अरे तु ठैर ना, मैं भी आता हूँ नहीं भाई, वो देखो यह किसी साम को सामान वेचने जा रहा होगा चल यह जिन्स तरे लिए, कुरू देख तो इन में है कोई तेरा अरे कौन हो तुम लोग, और अंदर कैसे चली आए है चलो बार चलो, चलो हाथ नीचे रख, वर्मा तोड़के गले में डाल दूगा अरे वा मुन्ना, कौन है यह चिजुन्दर जो मेरे घर में मेरे आदमी को मार रहा है यह तो रही माई, टैक्सी ड्राइवर टैक्सी डैवर? एक मामूली टैक्सी डैवर का मेरे ग़र में क्या काम? ए गनपत, यह मेरा दोस्त राम, आज ही इलावा से आए इलावात का नाम तो आपने सुनाई होगा? ए मतलब की बात कर चल ओओ ओओ भाव ने खाना देख, इसका सामान चुरी हुआ है दादर और वीटी के बीच में और दादर और वीटी के बीच का इलाका है तेरा सीधी तरह इसका सामान दे दे, वरना तु जानता के मैं फित तेरी देख भाई रहीम, हाथी के मुँ में गन्ना चला गया, सो चला गया ऐसा कर ठंडा पाने पी और फुतास कर, चल ऐ गनबत, सामान तो मैं लेकर ही जाऊंगा मुन्ना, अगर ना दू तो हाथी के मुँ से गन्ना कैसे निकाला जाता है, वो मैं अच्छी तरह जानता उठा कर बाहर भेंग दो साले को तो बाहर संभाल, इस गयाने को मैं दे झाल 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 कहां है सामान गैंडे बता दे वरना मैं कहां से निकालूँगा गन्ना तो अच्छी तरह जान दे बताता हूँ अब यो राजू का लिए तूने इसका सामान उताराता ना चल दी जब वापस कर दे कहां जगे चल छोड़ देता हूँ मुझे किसी धर्मशाला में छोड़ दो धर्मशाला अरे भाई यहां बॉम्बे में धर्मशाला नहीं होती है यहां या तो होटल होते हैं यह कोली होती है चाल होती है यह फुटपात होती है ठीक है तो फिर मैं यहीं कहीं फुटपात में रह लूँगा मैं यहीं कही फूट पास तो रह लूँगा, आज तो तेरा सामन वापस दिलवा जिया, कोई फिर लेगा तो पाताल से नहीं मिलेगा क्या कर के लेते हो तुम मैंने इलाबाद उनिवसिटी से बिये किया बिये से क्या होता है, बिये तो बिचारे यहां गिराज में कलीनर है तुझे वो काड़ी गाड़ी चलानी आती है इलाबाद के लोग देश चला लेते हैं, गाड़ी क्या बात है बात बनके अपना एक यार है, उसकी टेक्सी खाली पड़ी है परसु कह रहा है था कि उसको एक ड्राइवर की जुरूरत है जब तक काम नहीं मिलता तो टेक्सी चलाना और मेरे साथ खोली में रहना आपके साथ है, क्यों? अरे चलना यार तुम चाहता है क्या है मैं, हर रोज तुम अपने टेक्सी से लाफड़ा करता है तुम अपने टेक्सी को संभलते क्यों नहीं ज्यादा चोट नहीं लेगे पूचने वाले तुम कोन होते हो जी मैं राम, राम कुमार सिंग यह मैरा दूस राम है, आज ही इलावाद से है इलावाद से? जी है इलावाद, जहां गंगा जमना का संगम है जहां कि पंडित नहरू, इंदरा गांदी जहां कि तुम हो, रहीम हो इलावाद हैं सब होता है क्या? अगर मेरे टॉंग तूट पूट गई होते तो तो भी मैं शादी तुम से ही करता और लंगली होती तो भाकर कहीं न जा सकती और मैं बड़े प्यासी कहता, मेरे लंगली रोजी चिल हट रहीम भाईया क्या रहे? अरे भाईया असली मगही पत्ता हाई गवा है चाबला दूटो बीड़ा चूना छके अब जाबे है, असली क्या कि नकली खिलाता रहता है भाईया यहा तो हर चीज नकली मिलती है पान नकली, दूड नकली, चाए नकली, शराब नकली यहां तक कि आदमी भी नकली ये कोन है रहिम भाई ये मेरा दोस्ता है इलाबाद से अरे सामने खड़ा नजर नहीं आ रहा है ये नहीं चलेगा एक बार दोगा खा लिया दोबार दोगा नहीं खाऊंगा तो सुधेगा या नहीं हा रोजी इसे समझा ले अपनी आदमी की जे आप खड़ा क्या देख रहा है जाके सामान नगाल दिक्के में से ये अरे भाई ये है मेरा बंगला तुम्हें नहीं लगा दूगा जब तक तुम्हें काम नहीं मिलता मेरी वो टेक्सी है ना तुम चलाते रहो आराम से यहीं रहो मेरे यहां रहने से तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं होगी रहीं भाई क्या आप बात करते हैं भाई कहते हो साथ में तकलीफ की बात कर रहे हो रहीम भाई ये रोजी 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 अपनी डारलिंग है महले में रहती है मा के साथ बाप है निविचारी का धाबा चलाती है हम लोगों का पेट भर जा तो उनका घर चल जाता है ये लो रोजी आज से दो आजम का खाना बनाना राम भी यहीं रहेगा क्यों? यह तुम्हार सगे वाला है क्या? सगे वाले बहुत बड़े होते हैं यह सगे वालों सुझी बड़ा है मेरा यार है अरे पीए पास है बहुत बड़ा अफसर बनने बारा है राम भाईया अगर आपको अफसर की नौकरी मिल जा तो मुझे अपना चप्रासी रख ले न और अगर चप्रासी की नौकरी मिली तो तो फिर मैं आपका अफसर बन जाओंगा बहुत चाले है अरे भाई आज आप रात को खाना जल्दी खालेंगे न अल्ला सलामत रखे खुदा तुझे साथ भी गार्शी रोटी में बरकत दे गार्शी का नौकरी अगर्शी को खाले है ऑन जाओ जिस तरह आप हम गरीबों का खैल रखते हैं उसी तरह आख आपकी रोजी-रोटी में बरकत दे प्रिंजरों नहीं था उलाँ कि अलाँ कि अलाँ कि अ तर्ड़ मैं जा झाल लुफ विलिए कर दिह बादा है अम्मा, अम्मा रहीम बेटे, तुर आ गया सलाम, सलाम जीते रहो बेटे, जीते रहो कहां गुमता रहता है, इतने इतने दिनों तक तुझे देखने को आखे तरज जाती है, बेटा अम्मा, तु अच्छी तरह जानती है अपनी टेक्सी बंबई से पूना पूना से कोलापूर, कभी शोलापूर, कहां कहां भटकता रहता हूँ जैसे ही वक्त मिलता है उड़के अपनी अम्मा के पास आ जाता हूँ एक बात सुन ले अगर तेरा यही हाल रहा न तो तो किसी दिन आएगा और तुझे पता लगेगा कि पिछले ही मैं ने तेरी अम्मा गुज़र गई ना ना पंगा ऐसे लफजबान पर मतला ना तेरा साय तो हमेशा मेरे सर पे बना रही मैं तो जब भी जुम्हे की नमाज पढ़ता हूँ तो अल्ला में से यही दुआ करता हूँ कि मेरी उमर के भी दस बीस साल मेरी अम्मा के लगज़े है तेरे मुझ में खाख खबरदार पिर कभी ऐसी मन्हूस बात मुझ से निकाली तो माफ़ी अमा पारा डाउन बिल्कुल अरे यह टॉमी इतना खामुश क्यों बठा है क्या उसको रेश्मा नहीं आई है ना और फिर आज सबरे इसने मेरी डांट बिखाई है अच्छा मारती मीला ठीकसर नमाजी नहीं पन ने जेता यह मुझसे भी ना लरा है nuc में डामी denken डामीड केदर चला कहीं नहीं गया रेश्मा कालीश से आ गई होगी न और इसकी नाक बिल्कुल खुफिया पुली ज्याष्टी दूर से सूंग लेता है कि रेश महाने वाली है मैं तेरी लिए चाय बना लाती हूँ सुनो अमा वो पत्ती ज़रा तेज रख न, सौ मिल वाली खावट दूर हो जाती है तेरी हाद की चाय पिके टॉमी टॉमी यू दर गई तुने समझे के भाईया एल सेशन कुटता लेया घर में हाँ क्या भाईया आते ही मुझे डरा दिया अले मेरी प्यारी बहन आचाय ये बताओ पढ़ाई कैसे चल रही है कॉलेज में वो तो ठीक चल रही है लेकिन पहले ये बताओ इतने दिन बाद कैसे याद आई हमारी हमें मालूम था अम्मा के बाद ये गिलाशिकवा आप भी करेंगे लेकिन एक बास सुनो बस थोड़े दिनों की बात है ये रूट हमेशा हमेशा के लिए बंद कर रहा हूँ यानि कि बंबई पुना सितारा बन टैक्सिस सिर्फ बंबई में चलेगी जल्दी घर आउंगा तुम्हारे और अम्मी के साथ ज्यादा वक्त गुजारूगा अले तु जग्रा बंद कर मैंने पानी चड़ा दिया है तू अपने भाईया को चाय पिलाते चाय वाई कुशनी अम्मा आज मैं भाईया को बिना खाना खिलाए नहीं भेजूगी और आज हम भी बिना खाना खाय नहीं चायेंगे प्रश्प गूज़े तू जाए प्रश्प गूज़े नहीं चाये वाईया ये रही उस केस की फाइल तेंक यू टाम साब एक बात मेरी समझ में नहीं आती क्या कातिल की तलाश के लिए आपने उसी बस्ती को क्यो चना इसलिए कि निरंजन सेड का कतल किसी ट्रक ड्रैवर नहीं किया था और उस बस्ती में ज्याद दर ट्रक ड्रैवर ही है लेकिन आप उस बस्ती में पहुंचे कैसे ये सब पुलीस वालों के पैंतरे हैं मैंने एक आदमी से दोस्ती की जो टेक्सी चलाता है रहीम नाम है उसका इलाबाद का रहने वाला है बहुत नेक इनसान है इलाबाद उसकी कमजोरी है इलाबाद के किसी भी इनसान को वो तकलीव में नहीं देख सकता इसलिए नाटक करके वहाँ पहुंच गया हो सकता ये खोन उसे ने किया हो मुझे नहीं लगता हो इस किसम का इनसान नहीं है फिर भी देखते हैं मैं वहीं पर हूँ उसके घर में राम साब इसी स्पेशल डूटी के लिए आपको इहां बुलाए गया पूरे डेपार्टमेंट की नजार आप पर है मैं जानता हूँ मैं पूरी कुशिश कर रहा हूँ हो सकता थोड़ा वक्त लग जाए इस फाइल में आप क्या ढूण रहे है इस पेपर कटिंग को शायद यही हमारे काम आजाए ओ बैस रफ लग पर थेंक यू गुड लग पर राम बया रहीम बय नहीं यह गर में नहीं अरे मैं तो दो कप चाहे लेकर आया था तो एक कप चाहे तू भी ले बैठ जाए यहाँ पर ने ने आप बैठिए मैं तो बैठने जा रहा अवे चप हमारे इलाबाद में कोई अकेले चाहे नहीं पीता बैठ जाए यहाँ चुप चप राम भाईया वैसे आप आदनी मगबस क्लास है अच्छा वो कैसे अगर आप अच्छे आदमी नहीं होते तो फिर रहीम भाई आपके साथ दोस्ती नहीं करते तुम्हारे रहीम भाई में कौन कोई अच्छाईया है अरे एक थोड़ी अच्छाईयां रहीम भाई में तिन पर चक्के की तरह पिस्ता रहता है ट्रक की तरह चलता रहता है लेकिन अपने एक्जास्ट का धुआ किसी और को लगने तक नहीं देता राम भाईया उसकी चाती में जो दिल हैना दिल उसकी डील सभी डबल है अरे जितना कमा के लाते हैं सब बस्ती वालों पे खर्च कर देते हैं अपने बारे में सोचने का टाइम ही नहीं उनके पास अब देखो ना, तुम उनके कुछ में नहीं लगते फिर भी तुम्हें अपने भाई की तरह चाहने लगे हैं वो और जानते हो, रहीम भाई ने ना जाने कितनी भाग दौड करके तुम्हारे लिए टेक्सी के लाइसेंस का भी बंदुबस कर लिया है लेकिन बस उनमें एक डबल खराबी है वो क्या? अरे, मेरे को ना पत्ते खेलने देते हैं, ना जेब कांडने देते हैं अवे ये खराबी है गिया, चल जा अपी कान है? अरे, रहीम हमें हैं घर पर, हमें जान अमी जी, हमें जान जी मम्मी घर पर नहीं है, लेकिन क्या बात है, आज मम्मी को बहुत याद कर रहे हो क्या ना, रोजी आज जुमाह है, मैंने सोचा था मम्मी के पैर चुँगा, बहुत सारी दौएं लूँगा, आज ने बाबाबाबाबा, महा चालो हो, तुम्हें अच्छी तरह मालूम है कि मम्मी इस वाक चर जाती है अरे, हाँ, मैं तो भूल गया था कि मम्मी के लिए ये क्या है, ये भी मम्मी के लिए ये क्या कर रहे हो, दर्वाजा खुला है अरे, मैं भी कितना बुद्ध हूँ, दर्वाजा भी बंद नहीं करता बिल्कुल नहीं, देखो, तुम जब तक मुझसे शादी नहीं करोगे तब तक तुम्हें ये दर्वाजा बंद करने का कोई हक नहीं है मामी भी पूछ रही थे, तुम मुझसे शादी कब करोगे टार्लिंग, मेरा बस चले, मैं तुमसे अभी इसी वक्त शादी कर रहा हूँ लेकिन, क्या करूँ, मेरी कुछ जिम्मेदारिया है जिम्मेदारिया? मेरी एक छोटी बेहन है, मैं सबसे पहले उसकी शादी करना चाहता हूँ बेहन? तुम्हारे बेहन भी है? हाँ, मेरी एक बेहन है, मेरी माँ भी है मदर, तुमने कभी बताया नहीं, कि तुम्हारे माँ और बेहन भी है? रोजी बहुत सी ऐसी बात हैं जो मैं तुम्हें बताना चाहता था लेकिन बता नहीं सका तो बताओ ना वक्त आने पर सब कुछ बता दूगा वो तो ठीक है लेकिन तुमने मुझे अपने माँ और बहन से क्यों नहीं मिलवाया अरे वो शेहर में उती तुम मिलवाता था ना वो बेचारी तो गाउं में हैं और जैसे यहां आएंगी सबसे पहले तुम से मिलवाओंगा मेरे सपनों की रानी गब आएगी तू आई रुत्मद नानी राम भाया कहा गए दे सुबा सुबा मंदिर गया था दर्शन करने गाड़ी साफ हो गई आप की हो गई पस यह रहीं भाय की कर रहा हूं राम येस सुबा सुबा कहां चले गथे यार तुम सो रहे थे मैंने सुच आज टेक्सी कर श्री गणेश करना है तो मैं महलाश में मंदिर चला गया तुमारे लिए मलाई के लड़ू लेकर आया हूं तो खाओ, मैं कपड़ बदल कर आता हूं क्या बात है मलाई के लड़ू तो यार इलाहवाद में वो अपना साथ वलवाय थे न उसके बड़े अच्छ थे दग तुछ यह भी बात अच्छ रहे मंदिर के बाहरी दुकान है मुझे मुटा कर रहे मैं वही से खा कर आया हूं यह तेरे और रोजी के लिए हैं उसके लिए भी बचा कर रखना रोजी रवडी खाती है यार वो वही नहीं खाती बदमाशे नेचे लगी बंद कर यार अरे ये क्या है बंबई के समाज सेवक भुद्पुर्व एमेले नेरंजन सेट किये हत्या पुलिस वो किसी ट्रक ड्रैवर की तलाशा है जिसने उनके घर में घुसकर उनका कतल किया रहीम अपनी बस्ती में तो सब ट्रक ड्रैवर रहते हैं कहीं अरे यहां सब शरीफ है यार ट्रक ड्रैवर क्या मडरर होते हैं कहां लिखा है ये तारीक देखी क्या चे मीने पुराना ख़वार है अब तक तो बिचारे उस कातल को शायर फंस ही लग गई होगी आज खुशी के मगबर ये मडर मडर कहां तुमारे दिमाग में आ गया लोग इंजार करें चलते गयारो जल्दी और सुनो जब रहेम भाई राम भाईया को गाड़ी की चाबी देंगे न तो सब बच्चे ताली बिजाएंगे समझ गए शावाश अरे क्या चकाजक कर रखे है गाड़ी अरे रूजी आजा मिठाई चैबन रंग बली बली बिलाओ ये लिजाबी अल्ला बरकते अरे लिजाएंगे तक्सी तेंक यू आजकल बहुत से टैक्सी ट्रेवर ऐसे हैं लगता है पैसेंजर को गाड़ी में बिठा कर वो उन पर एहसान कर रहे हैं आपने तो बड़ी इज़त से मुझे अंदर बिठाया आपका फोटो अकबार में छपना चाहिए आप एक आदर्स टैक्सी ट्रेवर हैं अरे मेम साब इलाबाद के लोग ऐसे ही सब की चिज़त करते हैं अच्छा तो आप इलाबाद के रहने वाले हैं जहां के अमरूद मशूर हैं अरे नहीं मेम साब इलाबाद का गंगा जमना का संगम मशूर है जभाहरलाल नेरू मशूर है इंद 느रागांधी मशूर है अरे मेम साब, इलाबाद के लोग बहुत जानकार रहते हैं चले तो तलवाग, गले पड़े तो फूलों का हार अच्छे ये बताईए, कहां जाने हैं आपको? मिटे बाई कॉलेज तो आप वहां बी-ए में पढ़ती हैं? आपने कैसे जान लिया कि में बी-ए में पढ़ती हूँ? अरे बच्चन जी की मदुशाला, जब हम बी-ए में पढ़ते थे, तो हमारे कोर्स में भी थी आप बी-ए भी है? कमाल क्या आदमी है? अरे कमाल तो इलाबाद की मिट्टी का है, अब अमुरूद को ही ले लीजिए होने को तो सब जगह होता है सुसरा, ना शकल ना सूरत लेकिन इलाबाद का अमुरूद ऐसा है, कि अगर घर की बेटी ऐसी हो जाए तो लड़के वाले बगएर दहज के प्या कर ले जाएं आप तो बड़ी इंट्रेसिंग आदमी है, टेक्सी कब से चला रहे हो? आज ही श्री गणेश किया है, ये हमारी पहली टेक्सी है और आज हमारी ड्राइविंग का पहला दिन है, और आप हमारी सबसे पहली पैसेंजर है वोकर कोई अच्छी सी नौकरी क्यों नहीं कर लेते आप? पाती है मेम साब, काम तो काम ही होता है नया नया बंबई आया हूँ, बेकार बैठने से तो अच्छा है कि टेक्सी चला लूँ जब कोई अच्छी नोकरी में लगी, तो टेक्सी चला लाना छोड़ दूँगा, है ना? ये लिजी, आपको कॉलेज आ लेगा, एक मैं यहीं रोग लेता हूँ मेरा परस कहां गया, मैंने नहीं लिया, इलाबाद के लोग चोर रही होते, यहीं कहीं गिरा होगा, देख लिजीए लगता है मैं घर पर भूलाई हूँ, अब आपका किराय कैसे दूँगी खैर, कोई बात नहीं, फिर कभी ले लूँगा अरे ने ने, आज आपका टैक्सी चलाने का पहला दिन है, और मैं आपकी पहली पैसेंजर हूँ, आपकी तो बोनी खराब हो गई, आप एक मिनुट रुकिये, मैं किसी से लेकर आती हूँ, कितना हुआ, नौ रुपए सुतर पैसे, एक मिनुट हाँ हाँ, हाँ, देशमा, अरे हाँ, बाद में करना, पहले जरे दस रुपए देना, मैं अपना पर्स घर पर भूलाई हूँ, और टैक्सी बाहर कड़ी, लो, टैंक्स, ओकी, अरे, ये गए कहाँ, पैसे भी नहीं लिये, अरे राम, तु आप ही क्या, दस, बीस, तीस, जानिस, पचास, साथ, एक सो असी रुपए, साथ पैसे, आज का धन्दा, आज का धन्दा इतना यार, मेरा तो पहले देने का कोई, चालिस रुपए ही हुआ था, धन्दा तो इससे भी ज़्यादा हुआ था, लेकिन इसमें नौ रुपए सतर पैसे कम है, क्या औरे, तू तो कहता था कि लावद के लोग बड़े इमानदार होते हैं, आती है रहा फिरी शुरू कर दी, ऐसी बात नहीं रहें भाई, एक लड़की अपना पर्स भुलाई थ अज़िए लड़कियां बंबभईय रोज मिलेंगी, जो तुझे बेज कर खाजें, नहीं, वो इस तरह की लड़की नहीं लग रहे थी, किसी अच्छे खांदान की लग रहे थी, अच्छा, कैसी थी, गुरी थी, काली थी, गुरी थी, खुश्चु रह थी, खुश्चु नाम क्या था? नाम तो मैंने नहीं पुछा, नाम पुछा नहीं पैसे छोड़ दिये? पैसे छोड़े नहीं उधार दिये, वापस मिल जाएंगे, रहती गहाँ? मुझे नहीं मालूप, जाँ, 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 अपना अड्रेस दिया उसे? नहीं, आँ तो फि जाँ, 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 वाट फिर, कुंदन अपने बीपू का मारा, दारूपी का, ठेरीन आप, ड़tt day, जाँ, जाँ, इस कुंदन की तो मैं दारूपी, चल, पैसे से, निकाल, नहीं है, पैसे में पैसे मेरेश, मेरा जिना मुछक्ल कर दिये, चल, आज कुछे के पिलो, चल टो कित करते रहती है ल manifest कर लोके य dudrick नहीं बोलज legit 2 जो अधिया मुझे दो किस सा सघर्म करतेओं लिकिल किद करती रहे लाख धी ताहि से नही तो दूनी तो भीवी बूलते है यह फ्ली कर दो छिला? गोह जbek में आही है तुम ठीक कहते हैं कि रह सकता है यूसे ग développ टिक केते हो लालते मुझे मारो रही भाव मुझे मारो बेकार कarnya अपनी पीवी और बच्चों का पैट बह सकता मुझे मर जाना चाहिए लेंग partie पागल हो गया कुंदन, होश में हो, कुंदन, इसका कोई कसूर नहीं रहें भाया, तरसल यह हम लोग को भूका नहीं देख सकते, और हम लोग का पेट भी नहीं बाल सकते, बेरोजयारी का गुष्चा हम पर ही तो उतारेंगे न, तेरे पास काम नहीं है, न, मैं तुझे नौ अरे, इलाबादी जी, आप, आहां जेकर मैं भगवान से कुछ और भी मांगता न, तो मिल जाता, अच्छा, ऐसा क्या दे दिया भगवान ने, दिया नहीं, क्योंकि मैंने मांगा नहीं न, वैसे मैं आपी के बारे में सोच रह था, यही सोच रह होगे न, कि पहले दिन, प I'm sorry, मेरा नाम राम है, उस दिन तो मेरी बस छुट गए थी, वरना मैं कोई रईजादी थोड़ी हूँ, जो रोज रोज टाक्सी में कॉलेज जाओ, अच्छा, उस दिन में पैसे लेकर आई थी, तुमका अगायब हो गए थे, एक सावारी मिल गए थी, उस दिन कमाल की जरूर, हम इलावाद के लोग इन बातों में बहुत दिश्वास करते हैं, हम लोग तो यहां तक विश्वास करते हैं, कि अगर हमारा पहला ग्राग, हमारे साथ एक अब चाय पी लेना, तो हमारी किसमती पलट जाए, अच्छा, कहां पिलाओगे चाय, वो सामने हम गरीबो आज मेले, लगता है बारिश है ने वली, चले, अरे वा, चैसा, ये, दो कब बड़ी चाय बनाना, हमारे खास में माने, अभी लो राम भई है, अजय बनाना, हमारे खास में माने, अजय बनाना, हमारे वो राम भई है, अजय बनाना, हमारे खास में माने, अजय बनाना, हमारे वो सामने है, सावन के बादलों की नियत बड़ी खराब है बर्षा है अपके साल जो पानी नहीं जराब है सावन के बादलों की नियत बड़ी खराब है अपनी महबत अबाद सावन के बादलों की नियत बड़ी खराब है अपनी महबत अपके सावन के बादलों की हमने नहां लहीं पर दुनिया ने सुन लिया है दुनिया ने सुन लिया है मैं तेरा इंतखाब हूँ मैं तेरा इंतखाब हूँ इंतखाब हूँ तु मेरा इंतखाब है सावन के बादलों की नियत बड़ी खराब है कुछ सुन रहे थे लेकिन मद होश हो गए हम मद होश हो गए हम कुछ कहे रहे थे लेकिन खामोश हो गए हम खामोश हो गए हम दुनिया के हर सवाल का दुनिया के हर सवाल का घर सवाल का शायद यही जवाब है सारक की बातलों की लिटकरी पराख है कैसे किसी से जाके नजरे मिलाएंगे हम कैसे किसी से जाके नजरे मिलाएंगे हम लोगों से राज दिलका कैसे छपाएंगे हम छेहरे पे सब लिखा है सब लिखा है सेरा खुले किताब है सावन के बातलों की नियत बड़ी खराब बरता है अब के साल जो पानी नहीं शराब पानी नहीं शराब है अपनी महाबतों का मौसल ये ला जवाब है रिश्मा कहा को गई चाए ठंडी हो रही है राम राम जारम सेंटूर होटल के बाहर सूट बूट पहन हुए मेरे सामने से गुजर गया मुझे पहचाना तक नहीं बड़ी सी गारी में बैठका निकल गया काब अभी थोड़ी देर पहले अरे यार वो अंदर आ के कब से बैठा है क्या है यह कैसे हो सकता है चलो तुम अपने आंखों से देख लो यह देखो बैठा यहां क्या हुआ तो मिया तो वो कॉन था वो कॉन यार बिलकुल तुम्हारी शेकल का आदमी सूट मुट पहने लंबी सी गारी मेरे सामने से कुजर गया मैं राम राम चिलाता रहा उसने मुझे पहचाने तक से इंकार कर दिया मुझे लगा 100% अगर वो मैं था तो फिर मैं कॉन हूँ लगता है आज तुम जादा ही पी गए रोजी मुझे भी समझ में नहीं आ रहा तुम्हारा कुछ जुर्वां भाई तो नहीं था जो कुम के मेले में बिछ़गया हो यह बिछड़ने वाली बाते फिल्मों में होती है रियल लाइफ मैं तो इतना अप्षट हो गया था मुझे लगा मेरे दोसने मुझे पहचाना नहीं अभी फिच फ्राय आरी है ठीक हो जागा तुम अप्री क्रिस्मस मेरी क्रिस्मस वेर रोजी अंदर है वाव अप्री क्रिस्मस अप्राय आजव सुफत इप मेरे नगर एकरिस इसमें क्या है अज़र इसकी आरी टी पैक्किंपे मच्छाना अज़ना इसकी अंदर बड़ी अच्छी चिज़ लाय हो अच्छा अज़री से पहनलो सनदी से पहनलो क्या करेगा? मामी को प्रेस करेंगे प्रेस नहीं इंप्रेस, इंप्रेस तो बोल रहा हुं प्रेस करेंगे अच्छा सुनो, इधारा हु सादा मत पिना अच्छा सुनो, इसको प्रेस करना जाहती है यार इसको प्रेस समें में निया रख कमाले इंगलीश ही तो है, Christmas is very happy Christmas, आओ राइम बेटे बैठो, आओ नहीं अमीजी आप बैठो, बैठो, लीजे, आओ ठरे ठरो, मैंने तुम्हारे लिए मंगवाई है, नहीं अमीजी, मैं ये नहीं पीता, ये गौड का प्रशाद है बेटे, नहीं जी नहीं, गौड का प्रशाद ह आओ छाद, फोड़ीशी, लो बेटे, अमीजी, एक मिनट, इसे पकड़ी है, मेरे कान में डालती जी, अमी लाफिक तुमाच, है पीक्रिस्माच, ये नची बोई, बाट लीजे, बाट लीजे, बाट लीजे, बाट लीजे, बाट लीजे, मैं सोड़ा लाती हूँ, नहीं कहते हैं, सोड़ा डालने से हाथ कांपने लगते हैं, ऐसी ठीक है, हैपी क्रिस्माच, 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 हैपी क मैं ने नित्त पिन ने तुम रोजी को पर दिनर पर जाू बैüğम के साथ ले नेकी टिनार नाइ बहुत पर जाने के तुम्हारे बंबे के धिन नै यह इध्य mitigate दिनर पर गांगे तुम पर्रचब के साथ दिनर पर जाू झाल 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 जूम रहा है है मस्ती में जूम रहा है है मस्ती में ये कोई मसतारा है जूम रहा है लोगों इसे बचके रहना ये मेरा भी वारा है जूम रही है है मस्ती में जूम रही है है मस्ती में जूम रही है लोगों इसे बचके रहना ये मेरी वारा है जूम रहा है है मस्ती में जूम रही है है मस्ती में जूम रहा है जूम रहा है लोगों नूम रहा है रोज ये मिच से लड़ता है फिर भी पहिना करता है रोज ये मिच से लड़ता है फिर भी पहिना करता है कुछ भी है पर फोग है ये हाँ मेरा महभूब है ये मैं इसकी शम्मा हूँ शम्मा कारी परवारा है लोगों इससे तचके रहना ये मेरा दी आरा है ये छूब रही है है मस्दि में ये कोई मस्तानी है लोगों इससे बचके रहना ये मेरी दी आरा है लोगों इससे बचके रहना लोगों इससे दोगे जिए जार को और ये यह दिल धरका देती है, शोले भड़का देती है यह दिल धरका देती है, शोले भड़का देती है देखो इसकी जाल जड़ा, देखो इसके बाल जड़ा यह जावाने गुड़िया है या, लगी इंदुस्तानी है लोगो इसे बचके रहना, यह मरी दिवानी है जुम रहा है है मस्ती मेरे, यह कोई मसदारा है लोगो इससे बचके रहना, यह मेरा दिवाना है प्यार में इसको करता हूँ, लेकिन इससे मैं डरता हूँ यार मैं इसको करता हूँ, लेकिन इसम डरता हूँ इसको साजन कहती हूँ, दूर मंदर में रहती हूँ जाने अग क्या करवे की, होशसी मेरे बारा है लोगो इससे बचके रहना, यह मेरा दिवाना है जुम रही है है मस्ती में, यह कोई मस्तानी है लोगो इससे बचके रहना, यह मेरी दिवानी है आओ राम बाबू, कैसे हो? ठीक हूँ अरे, यह कोन भाई या? इन्हें नहीं पैचानते अरे भाई अपने राम बाबू है, इलाबाद के रहने वाले अच्छा अच्छा, आप भी इलाबाद के रहने वाले हैं आप कहां के रहने वाले हैं अरे भाई ये तो बड़ा टेड़ा पर्षन कर दिया तुमने अब हम सुखे के लिए से थोड़े बोल सकते हैं लो तुम भी पीओ ने मैं शराब नहीं पीता इलावाद के लोग शराब नहीं पीते अभी नए नए आयो बाबू जब हमारी तरह पुराने हो जाओगे तो पीने लगोगे हम पंदरा बरस से पी रहे हैं बाबू मगर साली की कड़वाट कम होने का नामी नहीं लेती आपने बताए नहीं कि आप कहां के रहने वाले हैं और आपका नाम क्या है अरे अब तो अपना नामी भूल गए बाबू अब तो हम MRP 2498 हैं बैटरी कमजोर कलच प्लेट खिस गए हैं बुशिंग धीरे धीरे कटती जा रही है अरे बाबू घर की याद करने से च्छाती में दर्द होने लगता है अब तो ये ट्रकी हमारे घर हैं कभी कहीं कभी कहीं कभी कभी तो घरवालों की शकल तक धुंदला जाती है हम ट्रक ड्रैवरों की कोई जिंदगी है महिनों तक अपने घरवालों की सूरत तक नहीं देख पाते इस गनी भाई को देख रहे हो तुम आज इसके बच्चे का जनम दिन है काम पर नहीं गया सुब ऐसे ही अपने बच्चे की याद करके रोता जा रहा था इसलिए हम सब लोग मिलकर इसके बच्चे का जनम दिन मना रहें बबू एकातिब तकदिर मुझे इतना बता दे इतना बता दे आओ पांडू हाथ रसी और सेगल साम मरहूम लो तुम भी पियो अरे मुन्ना भाई तुम भी कमाल के आदवी हो खत का मजबून भाप लेते हो लिफाफा देखकर लावादी बाबू ये मुन्ना जो है न ये आदवी नहीं कुवा है कुवा प्यास से खुद बखुद कीचे चले आते हैं इसके पास लेकिन तुम यहां क्या कर रहे हो गपे मार रहे थे तो जाओ अपनी जाद विरादरी की लोगों के साथ बैट कर गपे मारो अरे ये ठहरे जाद के ट्रक ड्राइवर और तुम ठहरे जाद के टैक्सी ट्राइवर तुम छोटी सावारी वाले और ये लंबे सफर वाले जाओ तुम यह अपना वक्त खरा मत करो जाओ ये इलाबादी बाबू भी एक बंद लिफाफा है और जो खत इसके अंदर है वो पता नहीं किसके नाम का है रहीम आओ राम आओ उट गए मिया मालूम है कल रात को तुम्हारी क्या हलत थी अरबासकर यार कल किसमेसी थोड़ी धारूस ज्यादा होगी ये सब क्या है इसमें तुम्हारे लिए कुछ कपड़े है मेरे लिए हाँ और इसमें रोजी के लिए कुछ ड्रेसिस हैं मेरे लिए किस कुशी में मुझे एक अच्छी सी नोकरी मिल गई है मेरे यार को बहुत बड़ी नोकरी मिलेगी मैं तो आज चर जाकर के कैंडल जलाओंगी अरे एक कैंडल से काम नहीं चलेगा दो कैंडल जलाने पड़ेंगे वो क्यो? इसलिए कि कंपनी ने मुझे नोकरी के साथ-साथ रहने के लिए फ्लैट भी दी इसका मतलब तू घर छोड़का जा रहा है? हाँ चौंक्यू गए कब जा रहा है? कल इतनी जल्दी? जब जाना ही है तो कल गया पर सुक्या रहम अब ही तो हमारी दोस्ती शुरू ही है इतनी जल्दी छोड़का जाने की बात कर रहे हूँ मैंने तो सोचा था मेरा छोटा भाई मिल गया है उसे जी भर के बात ये करूँगा अपने दुखदर्द बाढ़णूगा अब मेरे दिल के अर्मान के दिल में रह जाएंगे अरे तुम तो एकदम एमोशनल हो गए तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि तुम्हारे दोसको एक अच्छे से नौकरी मिल गए है पहने को अच्छा घर मिल गया है कल जब उसकी शादी होगी बाल बच्चे होगी तुम नहीं चाहोगे क्यों उसका अपना घर हो राम तुम अपने शादी पर हमें बुलाओगे न पताओ, कैसा लगा मेरा प्रेशन तुम दनों को अरे ये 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 तो बहुत बहुत अच्छा है वाँ तुम्हारे चोईस बहुत अच्छा है थेंक्यू तुमका हमारे सैंस किस ने बताया रहीम ने मैने कब बताया नहीं बात ऐसी है रूजी हर खुमसरत लड़की का एक ही साइज होता है 36, 24, 36 ये एक सो के चाल हो रहाई मैं पैक पैक, चलो अरे भाई मैं भी पैक याई लो दूसर हो की, चाल दूसर, दूसर पैसे ही खतम होगा, ये आखरी दूसर है चल शो कर दे आई, आई, इक कलर है, राज़ा चकाचाग आज दो बेगमे साली धुका दे गई आरे तीसरी बेगम कहां गई, कौनू भगाई लेगा अरे पैसे बाट अब ये पहले पैसा ला पैसे आई देंगे यार निचल, पैसा ले यार अ hmm आप लोग पते बाटियें' और मेरे भी बांटिये मेरे अब भी लेकर आता हूं पैसे अब भी लेकर आता हूं चल दी कमें । आसे खर जो हो जाज़ जाज़ टाझिय। शो काम Absolutely जगभीं चाल को हम छाल किस grazing है पांडु भाई, क्यों बिदाएगे गीत गा रहे हो, मैं बंबई छोड़के थोड़ी जा रहा हूँ राम भाईया, आप आते जाते रहेंगे न राम भाबु इसकी बाद बिल्कुल मत सुनो तुम पहले आदमी जो इस बस्ती की दलदल को छोड़के बाहर जा रहे हो जरूर खाऊंगा, आप लोग और आप लोगों को प्यार मुझे जिन्दगी पर याद रहेंगा केलारा, एक पान हमको भी खिला दो, आज हम पान के पैसे खोड़ देंगे अरे पांडु हाथ रसी रहे दो, तो के पान क्यावेक हातिर बहुत समय पड़ा है तो के तही बस्ती में सड़े के हो, और सैगल साब का गाना गावे के हो राम भाईया, ये जब मर के उपर पहुंचेंगे ना, तो सैगल साब इने पकड़ के एतने जूते लगाएंगे एतने जूते लगाएंगे, ये फिर से जनमने ना भूल जाएंगे अरे भादूर, रोजी का है, यही हूँ मैं, ये देखने के लिए, कि राम जाते वक्त मुझे याद करता है कि नहीं अरे तुम भी कोई भूलने की चीज हो, रोजी, तुमने और रहीम ने हमेशे के लिए मिरे दिल में जगा बना लिया है रहीम है किदर? रहीम भाई, वहाँ कड़े है ये का रहीम, तुम यहाँ उदास खड़े हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए खुश, किस बात वे खुश हूँ? तुम छोड़का जा रहे हो यार पहला यार है जो मिलते ही दिल में घर कर गया और अब इस तो जाने से ठीक है मैं हमेशे के लिए थोड़ी जा रहा हूँ, आता जाता रहूँगा, चला रहीम भाईया अरे ये क्या कर रहे हो? आपके पाउं चुरा हूँ, आपने नौकरी दिलाकर मुझे जानवर बनने से बचा लिया रहीम इससे नौकरी मैंने दिलवाईया तुमने इससे वादा किया था ना? तुम्हारे वादे की इज़त तो रखनी थी चलता हूँ, देर रही सलाम रहीम भाई दस लिटर डाल दे अरे रहीम भाई, बहुत दिनों बात दिखें आज क्रिश्टन वाना जोने कम होता है अफाई मेरे अरे ये तो लाम का परस है मेरे पास कैसे आगया? उस साला बाद रात को इदर दर करना था ना उसी चक्कर में हो गया होगा वाल तो होगा इसमें आरके सिंग टी सी पी राम कुमार पुलिस के इतना मड़ा अफसर हेलो पाटिल निरंजन सेट के मर्डर किस की मौके वारदत की चीज़े यह भीच देना गुद मॉर्निंग सर गुद मॉर्निंग तेंक यू तुम जा सकते हैं ओके सर पुद मॉर्निंग निरंजन सेट का कातिल रहिम तो नहीं रहिम रहिम बलो बलो रहिम सेट यह रहिम आपकी टेक्स की जाबी आजसे मैं काम छोड़ रहा हूँ क्यों? आपको रियाद होगा उस दिन भी मेरे जमीर ने मुझे टोका था जिस दिन आपके कहने पर मैंने गुना की पगड़न्डी पर पहला कदम रखा था और आज आज भी एहसास हो रहा है कि उस पगड़न्डी पर चलते चलते मैं गुना की दलल में धासता जा रहा हूँ मुझे सास लेना भी गुष्वार हो रहा है मैं जीना चाहता हूँ सेट एक एक नेक जिना चाहता हूँ और हाँ काम चोड़ने की वज़े मुझे से बत पूछना इसलिए कि मैं बताओंगा नहीं रहीम वज़े मैं तुम्हें बताता हूँ वज़े है तुम्हारा दोस्त राम जो एक पुलिस आफिसर है क्यों हैरान हो गए अरे भई ये तो हम बहुत पहले से ही जानते थे हम चाहते हैं तो कभी का उसे ठिकाने लगा चुके होते लेकिन हमें मालुम था कि वो हमारे बहादूर और जाबास साथी कि आज तक ना आने पाए लेकिन अब जब तुम ही जा रहे हो तो हमें राम से क्या लेना देना हो सकता है कि तुमारे घर पहुंचने से पहले ही उसका काम तमाम हो चुका हो कुछ करने से पहले एक बार इतना जरूर सौNC कि मैम आपनी दोस्ती के लिए मरना और मारना भी चानता हूँ हमें कब तुम्हारी बहादरी पर शक है रहीम साहब फिर कभी मुलाकात हो या ना हो इसलिए जाते जाते अपनी पहन रेश्मा की शादी का तोफा तो लेते जाएए इसका मतलब है उस कतल में तेरी साज़िश थी मुझे ब्लैक मिल करने की तेरी चाल थी एक बात सुन ले रहतन सेट अगर मैं एक कतल कर सकता हूँ तो दूसरा कतल भी कर सकता हूँ अगर मैं एक कतल भी कर सकता हूँ तो दूसरा कतल भी कर सकता हूँ तेरा हूँ अरे रही तुम्हारे अपनी टेक्सी कहा है रही तुम्ने मेरी बात का जवाब ही नहीं दिया तुम्हारे टेक्सी कहा है रोजी मैंने टेक्सी का धंदावंदद छोड़ दिया है और शाहिद मैं यह बस्ती भी छोड़कर चला जाओ मगर क्यों? हुआ क्या है? रोजी, मुझे गलत मत समझना कुछ बाते ऐसी होगी है कि मेरा यहारे न मुनासिब नहीं है फिर भी मैं कभी कि तुमसे मिलता ज़रो रहूंगा तुम पहलिया क्यों बुझा रहे हो? मुझे लगता है, तुम्हारे दिल पे बहुत बड़ा बोज है मुझे बताओ, शाहिद तुम्हारे बोज हलका हो जाए तुम जानना ही चाहती हो, तुस सुनो वो राम, जिसे मैं अपना सबसे बड़ा दोस समझता रहा उसने दोस्ती के आड़ में उसे जूट बोला कि वो बेरोजगार है, वो नौक्री की तलाश में यहाँ है मुझे तो यह भी शाक्या को वे लहावत कर रहने वाला है भी या नहीं तो फिर, कौन है वो? वो पुलिस का एक बहुत बड़ा अफसर है जो भेस बदल कर हमारे साथ रहत रहा जब उसका यहाँ कोई काम नहीं बना तो यह कहकर यहाँ से निकल गया कि उससे कहीं और लौक नहीं मिल गई है अगर वो पुलिस ओफिसर है, तो इसमें बुरा ही क्या है? आखिर वो है तो तो तुम्हारा दोस्त ना? यह पुलिस वाले किसी के दोस्त नहीं होते रोजी यह थोड़ी से शोहरत मैडल्स की खातर दोस्त यह जजवात को कुरवान कर डालते हैं लेकिन हमारे राम ऐसा नहीं है हो सकता है यह बात इसलिए चुपाई हो कि तुम्हारे जरीए वो किसे मुझें तक पहुंच सके यह फासलत दे करने के लिए उसे कई सदियां लग जाएंगी रहीम आईए राम कुमार सिंग सहब मैं जानता हूं तुम मुझे से नाराज होगी लेकिन उस वक्त मैं डूटी पर था मैं यहां किसी कातिल की तलाश में आया था कातिल तो नहीं मिला लेकिन एक दोस्त मिल गया और दोस्ती के आर्मी मेरे जज़वास से खिलते रहे बात बात में मुझे जूट बोलते रहे उस दिन होडल के बाहर जिस आदम को देखा वो तुम ही तो थे उस दिन मुझे साफ इंकार कर दे नहीं मैं वो नहीं था यार इस तर बेव को बनाने के ज़ूर थी मुझे मैं मैं डूटी और दोस्ती दोनों अलग-अलग रखना चाहता था दोस्ती बहुत परसनल चीज है प्राइवेट है नीजी है रहीम मैंने आज तक तुम हरे अलावा किसी और के साथ दोस्ती नहीं कि डूटी के लिए जिन्दा हूँ और दोस्ती के लिए जान दे सकता हूँ राम यह माफ कर दे मुझे मैं पता नहीं उसे में क्या मुझे हो जाता हूँ तेरा परस यह बैट तो बैट अरे रहीम तुने अपने परस में वो तूटाओ लॉकेट यू रखा हूँगा वो मेरे अबमियक निशानी है यार उसे मैं हमेशे अपने पास रखता हूँ यह ले तेरा परस क्या भीएगा चाहे अरे नहीं कुछ नहीं रोजी का है वो यहार बड़ी परिशान थी क्या हो गया आपस में मैं उसको ज़रा लेकर आता हूँ उसके परिशानी भी दूर हो जागी इस भर्स को लेबाटरी भिजवा और इसकी फिंगरप्रिंट की रिपोर्ट मंगभा और कटल की जगा पाएगा रिवॉल्वर की फिंगरप्रिंट से उसको मैच कर राइट सर कब तक आजेगी रिपोर्ट सर करीब एक हफता तो लगी जाएगा अच्छ ठीक एगा ओके एक टिकेट तो आपको लेना ही पड़ेगा या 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 हलो रेश्मा अरे इलहबादी तुम ये कार पलेट कैसे हो गई पहले तो टैक्सी चलाते थे आप कार में घुमने लगे हो हुआ ऐसे के मुझे अच्छी जिनोकरी मिल गई है और ये कार ये ये कार तो मुझे कंपनी की तरह से मिली है अरे वा ये तो बहुत अच्छा हुआ मुबारक हो ये या या का भई तो टिकेट्स ले लो पाटनर सब समझ जाओगे हमारे कॉलेज में एक चारिटी शो होने वाला है चारिटी शो कौन कर रहा है अच्छा शो आप कर रही है अच्छा ये बताईए सबसे आगे की सीट का टिकेट मिल सकता है ब्लैक में मिल सकता है या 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 सब समझ गया या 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 का मतलब मेरा स्टोर बैगया ये लिजिए शुकर है ये लोग गए वैसे भी मैं के दिनों से तुमसे मिलने की सोच रह था वो इस कुशी में? अब मुझे तुम्हारा पता पुछन था न? वो किस कुशी में? तुम्हारे पीताजी से मिलना है नहीं बड़े भाई है वो किस कुशी में? तो बात आगे बढ़ानी हो मेरी, और तुम्हाने शादी की बात करनी है हाँ, शर्मा गई न, चलो, अब पता बदा दो भाईया तो कहीं और हैते हैं, कभी-कभी घर आया करते हैं तुम ऐसे करना, शोब पर आजाना, वहीं मिलवा दूगी या, या, या झालो, अब बात करना, शोब पता दो उसका नाम है पिया वो मांगता है दिल मेरा या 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 उसका नाम है पिया, वो मांगता है दिल मेरा क्या करो करो मैं चाँ वो छोड़ हमको है पता या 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 दिल तु तू ने दे दिया वो छोड़ हम को है पता, दिल तो दूने दे दिया पूछती है हम से क्या, पूछती है हम से क्या उसका नाम है पिया, या, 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 वो मांगता है दिल मेरा या, या, या मुझ पे तुम करो यपी, मिल गए के उन नहीं मैले दिल दिया रहे, उसने दिल चुरा लिया तूने दिल नहीं दिया, या, या, या तूने कुछ नहीं दिया, या, या, या वो कैसे बन गया पिया, वो कैसे बन गया पिया उसका नाम है पिया, या, या, या इसमें मेरा तोश क्या, या, या, या क्या करों करों न क्या, क्या करों करों न क्या उसका नाम है पिया, या, या, या कैसे मिल गई लगर मुझको कुछ नहीं खबर जो हुआ हुआ मगर मेरी मरजी के बिना तुम को रब का वासता अरे धूंडो कोई रासता क्या करू परू लग्या या तुछ को भूल जा या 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 तुछ को भूल जाएगा उस में नाल है दिया या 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 याई जो भी हो हुआ करे मैंने दिल दिया जिसे चाल दूंगी मैं उसे फैसला ये कह लिया जात देंगे हम तिया या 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 इस लोग की नहीं दवा पर जलेगे हम तुआ उसका लाम है पिया या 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 वो मांगता है दिल मेरा या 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 उसका लाम है पिया या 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 वो मांगता है दिल मेरा अरे, रेश्मा, तुम्हारे आइटम ने तो कमाल ही कर दिया, लोगों ने बहुत पसंद किया तुम्हे कैसा लगा? एक्सलेंट, तुम्हारे भहिया का है? वो आज नहीं आए, शायद उने कोई जरुरी काम पढ़ गया होगा चलो, मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, इसी बहाने, तुम्हारे भहिया से मुलाका दो जाएगी नहीं, अभी नहीं, पहले मैं कोई मौका देखकर भहिया से बात कर लेती हूँ, फिर मैं खुद तुम्हें उनसे मिलवा दूँगी रिष्मा, अच्छा, अब मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी हलो, हाँ बोल रहा हूँ, कब, कल, अच्छा, ठीक है साब जी, एक रहीम के ना होने से बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है, अब तक तो छोटे मोटे कंसाइनमेंट पगड़े गए थे, लेकिन कल तो एक बहुत बड़ा कंसाइनमेंट आने वाला है अगर इस consignment के लिए रहीम की ज़रूरत है तो रहीम आ जाएगा मुझी तो उसका आना मुश्किल लगता है दुनिया में कोई काम मुश्किल नहीं होता जब मैंने कहा है कि रहीम आ जाएगा तो रहीम आ जाएगा उससे बुलाने के तरीके मुझे मालूम है टॉमी, टॉमी, आम्मा, सुबह से टॉमी नहीं दिख रहा है, उसके तबे तो ठीक है ना, अरे तेरा लाडला है, तू ही जान, कर ले जारी है लाडला है, क्या है बई, आपको कुछ भी याद नहीं रहता है, मैंने वो लॉकेट बनवाने दिया था, वो अभी तक नहीं बना मैं बहुत अच्छा है, तुझे बसंद आएगा, अच्छा चल कॉले चल, बाइ, बाइ, मा, अपनी रिश में पीए पास कर लेगी, इसके बाद उसे आगे पढ़ाया जाए, अरे पढ़ाई बढ़ाई छोड़ वेटा, इसके प्याह की सोच, अब कोई अच्छा सा लड़क में, मगर वो, बाइया, क्या हुआ, बाइया, टॉमी, टॉमी को किसी ने माँ डाला, उसके पढ़ने से चिछी मिली है, शायद तुम भूल गए हो रहीम के रतन सेट की मर्जी के बिना कोई सांस भी नहीं ले सकता, फिर तुम हमारा काम करने से कैसे इंकार कर सकते हो, रहीम, यह क्या बत्तमीजी है, किसी शरीफ आदमे के बेडरूम में आने का यह कौन सा तरीका है, बुस्तिल एक बेजबान कुट्टे को मार कर तु अपने आपको शे समने लगा है, यह तो तुमें बताने का एक तरीका था, कि मौत उनकी तकदीर बन जाती है, जो हमारे और खुलामी के दाइरे से भगने की कोशिश करते हैं, तु रहीम को भूल गया है, जो लोगों के लिए मात बन जाता है, जो उसके रास्ते में दीवार बनने के कोशिश करने है। आज मैं तुझे खत्म करके, उन तुमाम सबूतों को हमेशा के लिए खत्म कर दूगा, जि नेगेटिव मेरे हवाले कर दो, वर्ण। नहीं, तुम्हें नेगेटिव चाहिए न, मैं देता हूँ नेगेटिव चाहिए न, मैं देता हूँ आज तक तुम मेरी रीड की हड़ी पर एक केंच्यू की तरह रिंग रहा था आज से मैं आसाद हूँ आएंदा मेरे घरवालों की तरफ नदर उठा कर देखने की कोशिश की तो मैं तुम्हें ऐसी मौत मरूंगा के मौत भी काप उठे आसे तेरे मेरे तुमाम रिष्टे खत्म ना दोस्ती ना दुश्मनी दोस्ती तो कभी थी ही नहीं और दुश्मनी तुम अब देखोगे अरे अब बस भी कर बेटी बस भी कर तेरे रोने से टॉम्ही थोड़ी जिन्दा हो जाएगा पर उसने किसी का क्या बिगाड़ा था बेटी रहीम से कहकर मैं तरे लिए दूसरा पिल्ला मंगा दूँगी हो स्वीट ओ तैंक्यू भाईया जांक्यू थैंक्यू इसका ना में जी जूनियर कैसे रहेगा? नाई, इसका नम टॉमी जूनियर नहीं, इसका नाम सिर्फ जूनियर रखेंगे हैंना? Oh, thank you भाईया, thank you once again, you're the most wonderful brother in the world. क्या? हाँ हाँ, भाई, अच्छा है, पर बेटा तो खराब है. क्यों जी, मैंने क्या किया है? अरे अपनी मा के लिए एक बहु भी नहीं ला सकता मैं तुझे अच्छा कहूँ या खराब कहूँ अम्मा ये रिकार्ड सुनते सुनते मेरे कान पक गया है रिकार्ड घिस गया है लेकिन आपने ये रिकार्ड बजाना बंद नहीं किया लेकिन भाईया, मुझे भावी चाहिए भावी चाहिए? तो ठीक है कुटा ले जाए अरे, अरे, नो, नो, प्लीज बता भावी चाहिए कुटा चाहिए? दोनो दोनो चाहिए, दोनो अरे, अच्छा, लो तुम तो कह रहे थे, तुम्हारी मा और बहन गौमे रती हैं नहीं, रोजी, वो मेरे पास यहीं बंबई में रहती हैं लेकिन मैंने उन्हें छुपा कर रखाया मैंने ही चाहता तक इसे को पता चले कि मेरी मा और बहन यहां मेरे पास है क्यों? एक बहुत बुड़ा बोज था मेरे मन पर जिसे आज मैंने उतार कर फैंक दिया कैसा बोज? यह फिर किस दिन बताऊंगा? तुम जल्दी से तैयार हो जाए, आज मैं तुम्हें अपनी मा और बहन से मिलवाना चाहता हूँ और रोजी अमा? रेश्मा? और रेश्मा है और यह रोजी है मैं समझ गई क्या समझ गई? अमा, भाईया मेरी होने वाली भावी को लाए है सलाम करवाने पेटे, बहुत इंसजार करवाया है तुने मगर जब लाया है तो चान का टुकड़ा लाया इस घर में अमा, भाईया का शर्मा न देखा? हाँ दूर देश से की तुपर देश से आएगा आएगा मुझे ले जाएगा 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 दूर हुई दसी दूरी असारे खत्म हुई मज़बुरी असारे खत्म हुई मजबुरी असारे भीकत काच के चोड़ी असारे सोनी तब लो मुझे पहलाएगा आएगा मुझे आईगा मुझे ले जाएगा आईगा मुझे ले जाएगा आईगा मुझे ले जाएगा आईगा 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 मुझे ले जाएगा आईगा मुझे ले जाएगा आईगा मुझे ले जाएगा आईगा मुझे ले जाएगा आईगा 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 पर पाएगे फिंगर पेंट्स, दौनों एक ही अदमी के हैं यू में को ओकेज़ ओमाइगाट ये तुमने क्या किया रही नाम मुहम्मद सुबहान जे भिशाल जे मेचाल झाल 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 किसने मारा इसे किसने मारा इसे मैं पूछ रहा हूँ किसने मारा इसे इसे रहीम ने मारा इसे उसने कहा था कि किसकी गड़ी है ये रहे मैं राम भाई आये है राम आये है? हाँ, गिरीग रूम में आप पंज़ार कर रहे हैं राम? कैसे है? हाँ? क्या बात है? बड़े परशान हो? रहीम तकदीर भी क्या-क्या इमत्यान लेती है तेरी और मेरी दोस्ती के इमत्यान की गड़ी आ गई है कैसे इमत्यान? कैसी गड़ी? बताना क्या है? तुम्हें मुझे से शिकायत थी ना कि मैं तुम्हें अपने मारे में कुछ नहीं बताता लेकिन आज मुझे तुम से शिकायत है कि तुमने मुझे कभी अपना दोस्त नहीं समझा अगर समझा होता तो आज तक मुझे वो बात नहीं चुपाते कि तुमारी जिन्दगी में इतना बड़ा हाथसा हुआ और उस हाथसे का बोज तुम अकले उठाये गुम रहे हो तुम किस बोज के बाद करे हो, weapons क्या हाथसा हए रहीम के जिन्दगी में मैं जो कुछ बोल रहा हूं रहीम अच्छी तरह जानता है शायद इसने तुम्हें भी नहीं बताया कि इसने बहुत बड़े आदमी का खुन किया है खुल? किसका खुल? निरंजन सेट का उसी खुन की तफ्तिश करने के लिए मैं यहाँ आया था देखो रहीं मैं जाँता हूं कि तुम पेशेवर मुजरिम नहीं हो मगर मैं यह नहीं जानता कि किस आद़ में तुमने वो खुन किया लेकिन जुर्म तो जुर्मी होता है राम तुम एक आला पुलिस अफिसर हो तुम अच्छी तरह जानते होगे कि हार जुर्म के पीछे एक कहानी होती है मैं वो कहानी जानना चाहता हूँ कहानी भी बताऊंगा फिलहाल तुम अपना फर्स पुरा करो मैं भी कितना बतनसीब रहीम कि अपने दोस्त को गिर्फतर करने काम मुझे ही सौंपा गे तुम गिर्फतर करोगे रहीम को जिसके साथ एक ठाली में खाना खाया जिसने बिना जान पेचान तुम्हें सहारा दिया सिर्फ इसलिए कि तुम्हें इल्हाबाद के रहने वाले हो क्या इल्हाबाद के लोग ऐसे ही होते है राम अगर तुमने रहीम को गिर्फतर करने को कोशिश की तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी राम कुसका फर्स पुरह खरने दो तो क्या इसका मेरी तरफ कोई फर्स नहीं बनता तुम्हारी तरफ कोई फर्स नहीं बनता राम मेरा दोस है दुश्मन नहीं ये जो कर रहा है ठीक कर रहा है रोजी और हाँ रहीं भाईया को ने जानी की कोशिस करेगा हम मोगे जान से मार देंगे अरे मरने मानने की बात मत करो भी या इन दोनों में से अगर एक भी मर गया तो शाम तक हिंदू-बुस्वान में दंगा हो जाएगा और याग सारे हिंदोस्तान में फैल जाएगी रहीम को छोड़ दो राम, वर राम तुम्हे माँ दालेगे माँ दालेगे जब किसी ने राम को छुआ भी राम और तुम्हारे दरमयान मैं खड़ा हूँ हमदाद उठाओ लाठी, मारो मुझे बात का बतंगर क्यों मना रहे हो तुम लोग राम मुझे नहीं ले जा रहा, मैं राम के साथ जा रहा हूँ बात को समझा करो आउ राम रहीम, रहीम रहीम, बचाओ रोजी, फिकर मत करो रोजी तुम्हारी दौएं मेरे साथ है सबश्ती वालों की दौएं मेरे साथ, सब ठीक हो जागा ये तुम क्या कह रही हो बेटी ऐसा, क्या किया है मेरे बेटे में पुलिस का कहना है उसने किसी का खूल किया है खूल? नहीं, नहीं माची, अमा रोजी, रोजी, तुम अमा का ख्याल लखना मैं भाईय से मिलकर आती हूँ माची मेरा दिल ये मानने को तयार नहीं कि तुम जैसा नेक और शेरिफ इंसान जिसने मुझ जैसे गायर और अजनबी को अपने दिल में इतनी जगा दी, वो किसी का कातिल भी हो सकता है तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो, रहीम देखो तुम्हें एक गातिल की तलाश थी, वो तुम ही मिल गया अब मेरे जखमों करेदने से क्या फायदा तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करते जब तक तुम मुझे सच नहीं बताओगे, मैं तुम्हारी मदद कैसे कर सकता हूँ मैंने तुम्हें गिरफ्तार करके, अपनी वर्दी का फर्ज अदा किया है लेकिन अब मैं दोस्ती का फर्ज अदा करना चाहता हूँ प्लीज रहीम, मेरी मदद करो तुमने बस्ती वे कहा था, कि हर मुझेम की बीचे एक कहानी होती है मैं वो कहानी जानना चाहता हूँ प्लीज, तुम्हें दोस्ती की कसा तुम लग बाहर जाओ अब बलो मैं भी कातिल पादा नहीं हुआ था राम अपने और अपने घर वालों का पेट पालने के लिए ट्रक चलाता था मैं बहुत खुश्टा अपने काम के साथ अपने माँ, अपने बहन के साथ जिन्दगी बड़े प्यार से गुसर रही थी एक दिन अचानक पता चला मेरा ट्रक समगलिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है और मैं अपने ट्रक में चरस, फीम, गांजा जैसी चीसे अपने मुलक एक कोने से दूसरे कोने तक पहुचा रहा हूँ जिस दिन मुझे इस बात का पता चला मेरा खुन कॉल उठा और मैं अपनी कंपनी की दफ दे पहुचा अभी अंदर नहीं जाओ रहीम खान सेट लोगों का आपस में जगड़ा चल रहा है मुझे नहीं मालूम धरतन कि तुम इतने बड़े कमी नहीं निकलोगे तुम्हारी मदद करने के लिए मैंने तुम्हारे नाम के ट्रांसपोर्ट कंपनी बनाई बिना पैसे लगाए तुम्हे भागिदार बनाया लेकिन तुम तुम अपनी हरकतों से班 titles नहीं आये तुमने 50,000,000 रुपया कंपनी का खवण किया है निरणजन सेट तुम्हें हिसाब किताब करने में जरूर कहीं कुछ खलती हुई है कोई खलती, कोई खलती नहीं हुई मुझसे ये देखो, ये है आउडिटर की रिपोर्ट सुनो, मैं तुम्हें एक हफ़ते की महलत देता हूँ अगर एक हफ़ते के अंदर तुमने कमपनी का पचास लाख रुपया नहीं लोटाया तो तुम अच्छी तरह जानते हो मैं किस तरह पैसा वसूल करूँगा तुमसे अरे, तुम अभी तक ट्रक लेकर गए नहीं? ये क्या? अगर मुझे पता होता ट्रांस्पोर्ट कमपनी की यार्ड में स्मगलिंग का धंडा करते हो तो कभी इस कमपनी की ट्रक नहीं चलाता? अगर ये माल पकरा जाता तो लोग यही कहते ना कि रहीम समगलर है मेरी माँ, मेरी बेहन, मेरी जान से ज्यादा मेरी इमानदारी की खास्म खाती है उन्हें मूँ दिखाने के लायक नहीं रहता मैं अब जिस ट्रक पर अल्ला निकेबान लिखा है उसी पर ये लालत अलदवादी सेट आज से इस कंपनी की नाकिली लिए करूँगा हैरो रहीम अब मेरी बात भी सुनते जाओ चितनी हैरानगी तुम्हें हुई है कि तुम्हारी ट्रक में ड्रग्स लादे जाते है उससे कहीं ज्यादा हैरानगी मुझे हुई है दरसल तुम्हारे ट्रक में निरंजन दास की दूसरी कंपनियों का माल लादा जाता था लेकिन उसमें ड्रग्स होते थे ये मुझे भी मालूम नहीं था हाँ और अब मेरी समझ में आया कि उसने ये ट्रांस्पोर्ट कंपनी मेरे नाम पर क्यों खोली थी ताकि अगर कभी माल पकड़ा जाए तो पकड़े जाएंगे हम और तुम क्योंकि मैं हूँ कंपनी का मालिक और तुम हो ट्रक ड्राइवर लेकिन अभी तुम बात अपने तक ही रखो मैं निरंजन दास से बात करूँगा ठीक है रदन सेट तुम्हारा नमक खाया है रहीम अल्ला के बाद नमक को मामता है मैं चुप हो जाता हूँ लेकिन इसके बाद फिर कोई ऐसी गंदी हरकत हुई तो मैं इस ट्रांसपोर्ट कंपनी में आग लगा दूँगा गुलजार सेट निरंजन दास हमें धमकी दे कर गया है और रहीम को मालूम हो गया है कि उसकी ट्रक में हम ड्रक्स भेजते हैं ये तो बहुत बुरा होगा सेट जी क्योंकि रहीम एक खुदापरस्त इंसान है और वो इस बात को कभी बरदाश्ट नहीं करेगा और फिर निरंजन सेट की धमके को भी आप खोकली धमकी मज़ समझे उनका तो उठना वेटना ही मिनिस्टरों के साथ है वो आपको मुसीबत में डाल सकते है और फिर वो एक माने हुए समाज सेवक भी है जानता हूँ कैसा समाज सेवक है वो समाज सेवा की आड़ में हर रोज एक लाएक लड़की को अपने हवस का शिकार बनाता है सेट निरंजन दास की सबसे बड़ी कमजोरी है लड़की और रहीम की सबसे बड़ी कमजोरी है उसकी बेहन यहनी एक दीर से दो शिकार बुलजार सिंग जी तुम रहीम का घर जानते हो ना जानता हूँ जी यह रहीम का घर है जी हाँ और आप मैं उनकी बहन हूँ तो जल्दी चलिए उनका एक्सिडेंट हो गया है कहा है भया सेट जी की कोठी पर ओ माइगाड घर में मा भी नहीं आ है आप घबराएं मत मैं अपना ड्राइवर यहाँ छोड़ जाता हूँ वो माजी को लेकर आजागा आप जल्दी चलिए चलिए पीछे पीछे चलिया है क्या बात है बात बुरी है रहीम मैं तो सीधा पुलिस टेशन चला गया होता लेकिन उसमें तुम्हारे खांदान की बदनामी हो जाती ऐसी क्या बात हो गई लिरंजन दास को मारूम हो गया है कि तुम मेरे आफिस में आय थे उसने तुम्हारा मूँ बंद करने के लिए तुम्हारी बेहन को उठवा लिया मैं उसका खून पीजाँगा कहाँगा वो अपने जुहू वाले बंगले में ठेरो रहीं वो वहाँ अकेला नहीं होगा इसलिए अपने हिफाज़त के लिए इसे अपने साथ रखो मुझे छोड़ दीजे मुझे जाद दीजे मैं आपके हाँ जुकती हूँ मुझे धुके से लाए गया है अब यहाँ आई गई हो जैने मन तो हमारी हमारी शम रंगीन बना के जाओ हम तुमें बहुत खुश कर देंगे बचाओ बचाओ जाद दुखो जाने मन अब भाग दोड़ करने की हमारी उमर नहीं है बख जाया मत करो मेरी जान अब पर देदे अबख जाने मन वाया? वैया? वाय? वाय? वेश्मा? बस्मा करिसे. मैं आगय हो ना, अब सब ठीक हो जाएगा देख, जो हो गया है न, इसका भूल कर भी किसी से जिकर नहीं करना यह तुमने क्या किया रहीम मैंने तो तुम्हें पस्तॉल तुम्हारी हिफाज़त के लिए दी थी ना कि निरंजन का खतल करने के लिए अपनी बेहन की इज़त बचाने के लिए, इसके सबाए मेरे पास कोई चारा नहीं था आप चाहें तो मुझे पुलिस के हवाले कर सकते हैं नहीं, ऐसा मत कहो मेरी नजरों में तुमने कोई जुर्म नहीं किया तुम्हारी जगा मैं होता, तो मैं भी शैद यहीं करता कुत्ता जब पागल हो जाता है तो उसे मारी देना चाहिए मैं आपका यहसान जिन्दगी भर नहीं भूल सकता सेथ आपने लिए मुझे वक्त पर खबर ना की होती तो मेरी बेहन तो जीते जी मर गए होती और मैं, मैं दुनिया को मुझे दिखाने का लायक नहीं रहता जो हो गया उसे भूल जाओ रहीं अपने दिल से ये बोज उतार दो कि तुमने कोई खतल किया है ये राज रेश्मा तुम्हारे और मेरे बीच में रहेगा ये रहीं माज से आपको गुलाम होगया है सेथ जिदेगी में कभी किसी वक्त मैं आपके काम आसकूँ तो अपने आपको खुशकिसमत समझूँगा उसकी अब नौबत नहीं आएगी रहीं ये कमपणी तो शायद अब बंदी करने पड़ेगी बंद करने पड़ेगी? क्यों? सेथ निरंजन दास की गारंटी पर मैंने करीब एक क्रोड रुपया उधार उठा रखा था उसके मरने की खबर सुनते ही लेंदार आकर मेरा गला पकड़ लेंगे मैं अपने आपको बेच भी दूँ तो भी इतनी बड़ी रखमा दाने कर सकोगा इतनी बड़ी रखम सेथ मेरे पस रेश्मा की कुछ गहने है कहो दो ले आओ पागल हो गए ओ क्या? तुमारी बेहन के गहने बेचने से पहले मैं मरने जाओगा? अब तो मेरे सामने दो ही रास्ते रह गए है या तो मैं खुदकुशी कर लू या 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 क्या? दूसरे रास्ता के है सेथ मुझे बताओ मुझे पता चला है के निरंजन की दो ढ़ाई करोड की ड्रग्स मेरे गुदाम में पड़ी है अगर मैं वो ड्रग्स बेज़ दू तो शायद बच सकूँगा लेकिन ऐसा काम मैंने कभी किया नहीं और ऐसा काम करने के लिए मैं किस पर वरुसा करूँ किस पर ना करूँ कुछ समझ में नहीं आथा अब मुझे में वरुसा किजे सेथ आपके लिए मैं जहन्म के आग में भी चलने के लिए तैयार हूँ आपका ये माल मैं ठीकाने पर पहुंचाँगा रहीम ये तो तुमने मुझे अपने असानों तले दबा लिया देखो आज से तुम ट्रक चलाना बंद कर दो मैं तुमें एक टेक्सी ले दूँगा और उस टेक्सी में तुम सारा माल आहिस्ता आहिस्ता जग़ जगा पहुंचाते रहो जैसे ही मेरा करजा पूरा हो जाएगा बाकी सारा माल उठाकर मैं समंदर पे फैंक दूँगा जिन हालात में तुमने ये सब किया तुम्हारी जगा कोई भी होता, यही करता मगर इस जुम्र के पिछे जितना हथ तुम्हारा है उतना रतन सेट का भी है इसलिए अगर तुम्हें सजा होगी तो आजाद मैं उसे भी नहीं खुमने दूगा भाया पेशमा भाया पेशमा यह सब क्या हो गया भाईया, यह सब क्या हो गया उचने बगली, सब त्रीक हो जाएगा अच्छा होता अगर मैं मर गई होती मेरी वज़े से आपको इतनी तकलीफ उठानी पड़ी ऐसी बात नहीं है खरी आपके मुसीबतों की जड़ो भाईया अरे नहीं ना आपने मुझे क्यों बचा लिया, मुझे मर जाने दिया हुता कैसी बात ही कर रहे हूं राम तुम हा रेश्मा बदकिस्मति से मैंने इरहिम को गरतार किया है तुम तुम पुलीस अफसर हो मगर तुम तो टैक्सी जब मैं टैक्सी चलाय करता था तब भी मैं पुलीस अफसर था तो तुम आज तक मुझे छूट बोलते रहे और आज मेरे देरता जैसे भाई को गिरफतार कर लिया मैं पूछती हूं अपनी बहन के आबरू बचाना इस देश में चुर्म कबसे हो क्या नहीं पखली राम ने अपना फर्स पुरा किया है अरे राम यही वो लड़की हैं जिसके बारे में तू बात किया करता था हा रहीं लेकिन मुझे नहीं मालम था यह तुम्हारी बेहन है अरे मैं तो तेरे और रेश मा की बया किसा अपने देखा करता था मैं तो जी ही इसी के लिए रहा हूं अल्ला خसम आज बहुत खुश हूं बहुत खुश हूं आज मैं आज मेरी जिन्दगी की तलाश खत्म हो गई मेरी जत्दयो framework खत्म हो गी है तुम्हारा और रिश्मा का भ्याह हो जाए, उसके बाद भले मुझे फांसी लग जाए, मुझे किसी बात का डर नहीं नहीं भैया, ऐसा मत कहो, तुम्हें मुझे कोई अलग नहीं कर सकता अगर मेरे भैया को कुछ हो गया ना, तो इस दुनिया से इंसानित और शराफत का नाम मिट जाएगा मुझे जैसी अनात को सहरा देने वाला नहीं रहेगा अनात? तो क्या? रहीम तुम्हारा सगवाई नहीं है? सगे भाई को तो मैंने कभी देखा नहीं, मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि दुनिया के हर लड़की का भाई, मेरे रहीम भाईया जैसा हो तुम क्या कह रही हो मेरी, मेरी को समझ में नहीं आ रहा है? मैं समझाती हूँ, आओ मेरे साथ ये देखो हैरान हो गए ना, ये रहीम का घर है और ये शंकर जी का मंदर भी रहीम के घर में है मगर धर्मों की काल कोटशी में बंदिस दुनिया के लोग इस बात को समझ ही नहीं सकते आप भी नहीं जान सकते, कि ये हिंदू रेश्मा उस मुसल्मान रहीम की पहन है सच पूछे तो मेरा उनका खून का रिष्टा नहीं है मगर असली रिष्टे खून के होते ही नहीं है क्योंकि अगर खून बहता, तो रिष्टे भी बह जाते तो फिर तुमारा और रहीम का ये भाई-बेन का रिष्टा? रिष्टों का कोई धरम नी होता राम साब ना तो आप गीता पढ़ते पैदा हुए थे और ना रहीम भईया कुरान पढ़ते हुए और यह जो मंदिर है यह मेरे लिए मेरे मुसल्मान भईया ने बनवाया है पंदरा साल पहले मैं मेरे माता पिता के साथ पाइकला में फात्मा मंदिल में रहती थी उस साल बंबई में बहुत ज्यादा बरसात हुई थी कई मकान गिर गए फात्मा मंदिल भी उनी में सेख थी मेरे माता पिता उसी बिल्डिंग के नीचे दब कर मर गए करीम चाचा रहीम भईया के अबबा उसी एक्सिडेंट में मारे के अम्मा मुझे बचा कर यहां ले आई कई मेने तोक उनने इंतजार किया कि मेरा कोई रिष्टेदार आएगा और मुझे ले जाएगा मुझे लेने कोई नहीं आया सब लोग अम्मा से कहने लगे इस बच्छी को अनाथाले में भरती कर दो मगर रहीम भईया ने किसी की न सुनी और मुझे बहन बना कर इस घर में रहने दिया तब में तीन-चाए साल की लावार इस बच्ची थी अपने नाम के सेवा में कुछ नहीं जानती थी मैं ये भी नहीं जानती थी कि मैं Hindi हूं एक दिन अम्मी नमाज पढ़ रही थी मैं उनके पास कड़ी इनकी तरथ उठ बैट रही थी और सच्च्दे में जा रही थी भाईया ने मुझे संजाया कि मुझे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए तो मैंने कहा अम्मी तो पढ़ती है तो बोले अम्मी मुसल्मान है मैंने कहा मुसल्मान क्या होता है भया के पास शायद इस सवाल का जवाब नहीं था वो बोले अम्मी मुसल्मान है और तुम हिंदू हो मैंने कहा हिंदू क्या होता है भाईया के पास इस सवाल का भी जवाब नहीं था फिर मैंने पूछा कि अगर अम्मी मुसल्मान है मैं हिंदू हूँ तो तुम क्या हो भाईया ने बड़े प्यार से मेरे सर पे हाथ फेरा और कहा मैं तेरा भाईया हूँ मुझे नाज है अपने दोस्त पर मैं रहीम की दोस्ती की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं उसे बचाने की पूरी-पूरी कुशिश करूँगा बड़ा सिधा है मेरा दोस्त उसके भूलेपन का फायदा उठा कर रतन सेट ने उसे खून करवाया और अब रहीम को बचाने के लिए रतन सेट को बेनकाप करना ही होगा ने चलोशे लिए ज 두तततत अंच को बच्यम करचकत रा छोस्त करना ही हम है हुआ करचक्त करने के छाद noticing करने के बादिवडस करने कर दोस्त करने करचक्त करने कर तूरी-ंव करने कर दो wasn't मेरे सारे गोदाम जल गए करोडों का नुकसान हो गया मेरे पीसियों आदमी पुलिस की हिरासत में है जो कभी भी पुलिस के दबाओं में आकर मेरे खिलाब सब कुछ उगल सकते है और जिस हरामजादे ने ये सब कुछ किया है वो अभी तक जंदा है हम कर भी क्या सकते है रतनसेट वो पुलिस की हिरासत में है पुलिस की हिरासत में है पाताल में तो नहीं चला गया जाओ और जाकर लॉक अप पे उसे खातम कर दो और अगर तुम ये नहीं कर सकते तो अपने मन्हूस शकल मुझे नहीं दिखाना समझे अपनी बेहन की इज़द बचाना एक भाई का फर्ज है बेटे पर तुमने इतनी बड़ी बात मुझ से छुपा कर रखी कैसे बताता अमा ये बात सुनकर तुम जिन्दा रह सकती थी ये बात तुम्हें खुद को भी बताना नहीं चाहता था किसी कमीने के गंदे हाथ मेरी बेहन की ओड़नी तक पहुचे है पर अमा तुम फिकर मत करो तुम्हारे इस बेटे के केस की पैरवी तुम्हारा छोटा बेटा राम कर रहा है मैं उस राम से क्या उम्मीद लगाउं जिसने जिसने तुझे की रुफ्तार कर लिया बेटे वो अपना फर्स निवार है अमा आग लगे ऐसे फर्स को आग लगे जो भाई को भाई के खिलाव खड़ा करके रख दिया है अमा वो भाई ही नहीं आप तो हमारा दूला भाई भी है क्या रेश्मा के बारे में राम से तुम्हारी कोई बात हुई है यह मा अब तुम इतमना नंसे घर जाओ राम और रेश्मा के ब्रया किते गहरी करो या अल्ला तैना लाग लाग शुकर है तुम जल्दी यहसे निकल जाओ अम्म, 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 भाग लो कुटों जहां तक भाग सकते हो, नहीं चोड़ूगा मैं, अब नहीं चोड़ूगा, कभी नहीं चोड़ूगा रहीं, रहीं, यह सब, राम, मेरी माँ को माँ दाला राम, रहीं, वो लोग कौन थे, कौन थे वो लोग उटो वीटे... अबने रशुप अने रशुप अने रशुप आटए तया... जो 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 जब दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सकता है झाल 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 लराज़े इसका पिछा करो इसके जरिया मुरतन सेर तक पहुंश सकते हैं पुलिस को मेरे बारे में सब कुछ मालूम हो चुका है, शेहर में नाकवंदी हो गई है, लेकिन रतन सेठ को पकड़ना इतना आसान नहीं है, क्योंकि रतन सेठ हवा का वो जोका है, जो जब चाहे जिदर से चाहे निकल सकता है, तो फिर मैं यहां रहकर क्या करूंगी, मैं अ नहीं नहीं जाओगी, क्योंकि इस सफर में तुम एक्स्ट्रा लगेज हो, और एक्स्ट्रा लगेज लेकर, मैं कभी सफर नहीं करता, गुट्बाई किसने महारत सेठी नि, कहाँ आएब हराम भाटा、 जोपल जाटा? वोट अभी नहीं आई बस थोड़ी देर ना जाएगी गाड़ी बापिस देजो सब चीगा ना जी सेट जी बंगले से फोन आया है रहीम पुलिस की एरासस से पाग निकला है और वह यहीं आ रहा है तुम लोग चारो तरह फैल जाओ जैसे ही रहीम नजर आए उसे गोली से उड़ा दो किटेना हा मुझे सा पता जल गया है मैं डॉक से ही बोल रहा हूँ तुम फ़रण चले आओ मैंने रहीम का पूरा बंदोबस्त कर दिया है तुम फ़रण आजो मैंने रहा है तुम फ़रण जैसे ही बोल बंदोबस्त कर दिया है मैंने रहा है तुम फ़रण जैसे ही बोल बंदोबस्त कर दिया है मैंने टुम फ़रण मैंने तुम फ़र्ण जैसे ही बаничार आपमित मैंने बोल बंदोबस्त कर दो कर दो कर दो कर दो हेलो, बोट का क्या हुआ? सिर्शी बोट आड़ी आगई? अपनी मौत से बच कर तो नहीं जा सकता अपनी मौत से बच्छ कर तो नहीं जा सकता इंच झाल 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 जिस कतल का इल्जाम तुम पर है उस कतल के जुर में मैं से सदा दे वांगा झाल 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 तुम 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 अपना फर्स पुरा कर सकते हूं तुम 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 इसका थह यूजा आजया तुमारी और्रेश्मा की शादी कैसे होगी झाल